Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग बात करेंगे एक अगले टॉपिक पे और ये है अपना डिफरेंट Synthetic Fibres. ओके, और हाँ, इसके पहले के जो टॉपिक्स हैं उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो पिछले वीडियोज़ में ना हम लोगों का ये छूट गया था do you know, हम इसकी भी थोड़े से यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पे कहता है in addition to natural and synthetic polymers, ये जो हमारे नेचुरल और सिंथेटिक Polymers होते हैं, इसके अलावे हमारे पास एक और होता है, there is at another class of polymers called semi synthetic polymers. एक दूसरा क्लास होता है जिसको हम कहते हैं सेमी Synthetic Polymers. अब ये सेमी सिंथेटिक पॉलीमर क्यों कहा गया? क्योंकि ये जो पॉलीमर है इसको हम सिंथेसाइज किए हैं, लेकिन इसका जो रॉ मटेरियल है ना वो नेचुरल सोर्स से लिया गया है, इसलिए इसको हम कहते हैं semi synthetic. These are obtained from natural polymers. ये देखिए क्या कहता है कि ये नेचुरल पॉलीमर से प्राप्त किया गया है by subjecting them to a specific chemical processes, है ना। उसको जो नेचुरल फाइबर है, नेचुरल पॉलीमर है, उसके साथ हम केमिकल प्रोसेस अप्लाई करते हैं, तब जाकर के वो हमको मिलता है, और इसलिए इसको हम कहते हैं सेमी Synthetic Polymers. अब एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पे कहता है vulcanise rubber is an example of a semi synthetic polymer. तो आप ये लर्न रखेंगे कि अगर पूछा जाता है कि सेमी सिंथेटिक पॉलीमर का एग्जाम्पल दीजिए, तो आपको एग्जाम्पल देना है वल्केनाइज रबर। अब ये जो हमारा है ये हमारा कैसे तैयार होता है इसकी बात भी यहाँ पे की गई है। कहता है form by mixing molten rubber and molten sulphur under a specific condition. Specific condition में ये दोनों को मिक्स करके बनाया जाता है। ये हमारा मोल्टेन रबर है और ये हमारा मोल्टेन सल्फर है, दोनों को मिक्स करके हमारा ये वल्केनाइज रबर तैयार किया जाता है। तो इसलिए ये हमारा क्या हो गया, सेमी सिंथेटिक हो गया। क्योंकि आपको पता है ये जो रबड़ है ना, हम लोग को रबड़ ट्री से मिल रहा होता है, ये हमारा हो जाता है यहाँ पे सेमी सिंथेटिक पॉलीमर का एग्जाम्पल। चलिए अब हम नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ लेते हैं जो हमारा आज का टॉपिक है, और ये हमारा है डिफरेंट Synthetic Fibres. ओके, तो आप यहाँ पे देखिए जो हमारे पास पहला सिंथेटिक फाइबर यहाँ पे आएगा वो हमारा क्या है ना, Rayon और आर्टिफिशियल सिल्क। हम लोग इसको दूसरे वर्ड में क्या कहेंगे, आर्टिफिशियल सिल्क भी कहेंगे। तो ये हमारा आर्टिफिशियल सिल्क क्यों कहलाता है इसकी हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए कहता है you have already read in class seven that silk fibre obtained from silk worm was discovered in China. ये जो हमारा सिल्क फाइबर है ये सिल्क वॉर्म से हम लोग को मिलता है और इसका डिस्कवरी कहाँ हुआ था, तो चाइना में डिस्कवर हुआ था।
Fabric obtained from silk fibre is quite costly, its texture is very beautiful. ये देखिए, ये जो हमारा फैब्रिक बनता है, जो कपड़ा तैयार होता है सिल्क से, ये है ना बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है और ये बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होता है, इसलिए पीपल इसको क्या करते हैं ना, चाहते हैं, पसंद करते हैं। तो ये तो हमारा अपना सिल्क का कहानी हो गया कि सिल्क हमारा चाइना से डिस्कवर हुआ था और ये बहुत अच्छा देखने में लगता है, लेकिन होता है क्या है ना, कॉस्टली होता है। तब इसका अल्टरनेटिव हमारे पास क्या होगा? अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट लाइन में क्या कहता है, later on attempts were made to make silk artificially. बहुत सारा प्रयास किया गया ताकि ये जो सिल्क है ना, इसको हम लोग आर्टिफिशियली तैयार कर सके। By the end of the nineteenth century scientist were successful in their attempts. देखिए नाइनटीन्थ सेंचुरी के अंत में ना साइंटिस्ट को यह सफलता प्राप्त हो गया ये जो सिल्क है आर्टिफिशियल सिल्क तैयार करने में। नेक्स्ट uh, है a fibre having properties similar to that of silk was obtained by chemical attempt treatment of wood pulp. ये वुड पल्प का केमिकल ट्रीटमेंट करके हमने इसको तैयार कर लिया है सिल्क को। This fibre was called rayon और आर्टिफिशियल सिल्क। इसको हम लोग आर्टिफिशियल सिल्क के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये सिल्क के जैसे प्रॉपर्टीज़ को रिसेंबल करता है, यानी इसलिए इसको हम लोग आर्टिफिशियल सिल्क कहते हैं। तो Rayon को हम लोग आर्टिफिशियल सिल्क क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये आ, सिल्क के जैसा प्रॉपर्टी मैच कर लेता है। अब यहाँ पे कुछ ऐसे आ, दिखाया गया फैब्रिक्स जो हमारा Rayon का बना हुआ है। तो अब नेक्स्ट पैराग्राफ के हम यहाँ पर बात कर लेंगे। तो नेक्स्ट पैराग्राफ में कहता है the raw material used in the preparation of rayon is wood cellulose which is a natural fibre. ये देखिए जो वुड सेल्यूलोज होता है ये क्या है ना, हमारा नेचुरल फाइबर है और इसका हम लोग यूज करते हैं Rayon के प्रिपरेशन में। This natural fibre is proceed to obtain a silk like fibre. और ये जो हमारा नेचुरल फाइबर है इसको हम प्रोसीड करते हैं ताकि हमारा सिल्क के जैसा फाइबर तैयार हो जाए। Therefore rayon is sometimes also called regenerated fibre. अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये जो हमारा सिल्क है इसको हम रीजनरेटेड फाइबर क्यों कहते हैं, ठीक है। इसलिए कहते हैं क्योंकि हम इसको Rayon से, हमारा जो वुड सेलुलोज है वो हमारा एक क्या है ना नेचुरल फाइबर है और उसी से हम इसको तैयार किए हुए हैं। तो rayon is thus not completely an artificial fibre, its raw material is a natural fibre. अब देखिए यहाँ पे क्या कहा गया कि ये जो हमारा है Rayon, ये Rayon हमारा कंप्लीटली जो है ना सो आर्टिफिशियल फाइबर नहीं है, not completely an artificial fibre. क्यों नहीं है? क्योंकि इसका जो रॉ मटेरियल है वो हमारा नेचुरल फाइबर है, natural fibre that is wood cellulose, है ना। ये हम लोग ध्यान रखेंगे। अक्सर क्वेश्चन यहाँ से हम लोगों को पूछा जाता है कि ये रीजनरेटेड फाइबर क्यों कहलाता है। चलिए अब हम थोड़ा सा इसके यूजेज के बारे में जानेंगे। तो यूजेज हमारे पास यहाँ पे बहुत सारा दिया हुआ है, टोटल फाइव यूजेज दिए हुए हैं। इसमें से आपको मिनिमम टू से थ्री यूजेज आपको लर्न करने हैं जो कि आपको एग्जामिनेशन में लिखने पड़ते हैं।
तो हम यहाँ पे अगर पहले यूज की बात करें तो यहाँ पे क्या कहता है, rayon can imitate the feel and texture of silk. Silk के जैसा ये टेक्सचर दिखा सकता है। वूल, कॉटन एंड लेनिन, ये देखिए टोटल कितने के, सिल्क के जैसा हो गया, वूल है, कॉटन है एंड लेनिन, इसके जैसा ये फील करा सकता है हम लोगों को। Hence it is often mix with cotton और मिक्स विथ वूल, और इसलिए इसको हम लोग ना अक्सर कॉटन के साथ मिक्स कर देते हैं या तो फिर वूल के साथ मिक्स कर देते हैं, ताकि हमारा आ, जो हम प्रोडक्ट बना रहे हैं उसके साथ हम इसको मिक्स करके तैयार करें, हमारा कॉस्ट कम आ जाएगा। ठीक है। Rayon fabrics are smooth, cool and comfortable. Rayon can be easily dyed in a wide range of colour. देखिए और Rayon को ना हम अलग अलग कलर में आसानी से डाई कर सकते हैं, आसानी से उसको अलग अलग कलर के हम कपड़े को तैयार कर सकते हैं। तो ये हमारा यूजेज हो रहा है। It is suitable for wear in summer because its fabric can absorb sweat. देखिए ये जो है ना स्वेट को एब्जॉर्ब कर सकता है, इसलिए uh, ये हमारा जो Rayon है इसके फैब्रिक को हम आसानी से समर सीजन में भी यूज कर सकते हैं। It is used in making apparels like dresses, jackets, lining, suits, hats etcetera. ये कुछ कुछ आइटम्स को हम लोग लर्न कर लेंगे। नेक्स्ट हमारा एक स्पेशल है, ये फाइव नंबर आपको ध्यान में रखना पड़ेगा क्योंकि ये अक्सर पूछता है। It is widely used in industries, in surgical products and in tyre cords. तो ये ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि ये थोड़ा स्पेशल है। ये देखिए सर्जिकल प्रोडक्ट्स और टायर कोड्स, इसके मैन्युफैक्चर में हम लोग Rayon का अक्सर यूज करते हैं, तो ये स्पेशल है, आप ध्यान रखिएगा। Rayon is also known known by names like, ये हमारा क्या है ना, viscose rayon and art silk in the textile industry. तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में इसको हम अलग नाम से जानते हैं और वो जो हमारा नाम है वो हमारा क्या है, तो विस्कस Rayon है, और दूसरा नाम हमारा है यहाँ पे आर्ट सिल्क। ठीक है, तो आर्ट सिल्क तो आपके क्वेश्चन में आ सकता है कि आर्ट सिल्क से हम किस Synthetic Fibres को जानते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा Rayon. ओके, और विस्कस Rayon भी होगा। तो अभी ना हम लोगों को इसमें से स्पेशल क्या लर्न करना है, ये जो हमारा सर्जिकल प्रोडक्ट के रूप में यूज हो रहा है और टायर कोट के रूप में भी यूज हो रहा है। इसके साथ साथ जो इसके स्पेशल है, ये स्वेट को भी एब्जॉर्ब कर सकता है, ये भी हम लोग को ध्यान में रखना पड़ेगा, और इसलिए हम इसके जो फैब्रिक है इसको हम समर सीजन में भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारा हो गया यहाँ पे Rayon को लेकर के। अब नेक्स्ट जो हमारे पास आ जाता है वो हमारा है Nylon, और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि Nylon के बहुत सारे है ना आर्टिकल्स तैयार हो, होते हैं। आइए हम इसकी बात कर लें थोड़ा सा। तो देखिए यहाँ पे क्या कहता है, It is truly artificial man made fibre. तो ये देखिए, ये जो हमारा है ना ट्रूली आर्टिफिशियल है। It does not use any natural fibre as its raw material. और ये जो है ना बनाने में, इसको बनाने में हम लोग किसी भी तरह का नेचुरल फाइबर यूज नहीं करते हैं एज ए रॉ मटेरियल, इसलिए ये क्या है, ट्रूली आर्टिफिशियल है, ये आप ध्यान रखेंगे, है ना। It is the first fully synthetic fibre. अब ये भी स्पेशल पॉइंट हो गया। Nylon is also called the wonder polymer, ये स्पेशल है, ये भी हम लोग ध्यान रखेंगे जो स्पेशल नेम हो रहे हैं। जैसे Nylon के लिए हमारा क्या हो गया, वंडर पॉलीमर हो गया। Rayon के लिए हमारा क्या हुआ था, आर्ट सिल्क हुआ था, तो वो भी हम लोग ध्यान में रख लेंगे। ओके, नेक्स्ट हम यहाँ पे बात कर लें थोड़ा सा डू you know की। यहाँ जो नेम पड़ा है ना हमारा Nylon, वो क्यों पड़ा है, कैसे पड़ा है, इसके बारे में बात किया गया है। Is named after two cities, ठीक है। पहला सिटी है न्यूयॉर्क, दूसरा है U in USA and London in Great Britain. तो यहाँ पे जो हमारा न्यूयॉर्क है ना, इससे क्या लिया गया है, एन वाई, और ये जो लंदन है इससे क्या लिया गया है हमारा एल ओ एन, ठीक है। तो एल ओ एन किससे लिया गया, लंदन से लिया गया है। तो यहाँ पे हमारा नेम क्या हो जाता है, Nylon हो जाएगा। It was so name as this fibre was developed by the collectively effort of scientist of these two countries. ये जो दो कंट्रीज हैं, यहाँ के जो साइंटिस्ट थे वो आपस में मिलके इसको डेवलप किए थे, इसलिए इसका नाम हमारा क्या पड़ गया, Nylon पड़ गया। और एन वाई कहाँ से आ रहा है, तो न्यूयॉर्क से, और एल ओ एन हमारा आ रहा है लंदन से। तो ये थोड़ा इंटरेस्टिंग था, इसको हमने यहाँ पे देख लिया है। अब चलिए हम नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लेंगे थोड़ा सा इसके यूजेज की, यूजेज ऑफ Nylon, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए यहाँ पे पहला जो यूज है इसकी हम बात करेंगे। कहता है इट इज़ हाईली इलास्टिक, बहुत ज़्यादा इलास्टिक होता है, tensile and has silk like appearance. देखिए सिल्क के जैसा अपीयरेंस देता है और बहुत ज़्यादा इलास्टिक होता है, और इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ भी अच्छा होता है। इट इज़, यहाँ पे कहता है it is used in making carpets, socks and other hosiery items. तो इसके जो आइटम्स बने होते हैं वो ज़्यादा मजबूत होते हैं, इलास्टिक्स होते हैं, ये हम लोग ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे पिक्चर भी दिखाया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ऐसे पिक्चर्स हैं जो हमारा Nylon का बना हुआ है। नेक्स्ट यूजेज है हमारे पास, nylon is used in many military appliances like making of ropes, parachutes. ये देखिए स्पेशल हो गया, तो आपको ये लर्न करना पड़ेगा। आ, ये जो हमारा Nylon है इससे हम क्या यूज़ करते हैं, इसको हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, तो मेकिंग रॉप्स, रॉप्स बनाने के लिए इसका यूज़ करेंगे, और पैरासूट, ठीक है। ये स्पेशल हो गया, आपसे हमेशा पूछा जा सकता है कि पैरासूट बनाने के लिए कौन सा हम Synthetic Fibres यूज़ करते हैं, तो Nylon. और इसका रीज़न है चूँकि ये बहुत ज़्यादा मजबूत होता है, इलास्टिक भी होता है। ओके, ये समझ गए। नेक्स्ट हमारे पास जो थर्ड यूजेज है, थर्ड यूज है इसमें क्या कहता है, इट इज़ हाईली ड्यूरेबल, बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल होता है। Hence its fabric are used for making सीट बेल्ट, देखिए सीट बेल्ट के लिए भी इसका यूज करेंगे। टायर कोट, क्लॉथेज एटसेट्रा। तो टायर कोट बनाने के लिए हम लोग यहाँ पे Rayon का भी यूज किए थे, वो हमने देख लिया था अभी। और यहाँ पे टायर कोट के लिए हम लोग Nylon का भी यूज कर रहे हैं, तो ये भी हमारा एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसको हम ध्यान में रखेंगे। टायर कोट बनाने के लिए Nylon का भी यूज हो सकता है। और यहाँ पे सीट बेल्ट, सीट बेल्ट है ना, तो कुछ ये ऐसे स्पेशल प्रोडक्ट हैं जो हमारा Nylon से बन रहा है। सीट बेल्ट हो गया, रोप हो गया, पैराशूट हो गया, ये सारे कुछ स्पेशल प्रोडक्ट्स हैं। नेक्स्ट हमारे पास फोर्थ और फिफ्थ यूजेज हैं, इसको देखिए। कहता है it is use for making common household article such as toothbrush, combs, hooks etcetera. घर में जो हम लोग डेली यूज करते हैं ये सब आइटम्स, ये सब आइटम्स भी हमारा, अ, Nylon से बना हुआ होता है। और लास्ट हम देख लें, अ, it is use for making ropes for rock climbing. देखिए रॉक क्लाइंबिंग के लिए जो रॉप यूज होता है ना, वो भी हमारा Nylon से बना हुआ होता है। Also use for making, uh, fishing net, fishing net के लिए भी हम इसका यूज करेंगे इसको बनाने के लिए। तो ये हम लोग को ध्यान रखना पड़ेगा कुछ स्पेशल यूजेज जो है किसी किसी, आ, हमारे फाइबर का। तो Nylon के केस में हम लोग को क्या याद रखना है, सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे लर्न करेंगे पैरासूट बनाने में यूज होता है, दूसरा सीट बेल्ट और ये टायर कोट, ये इसके साथ स्पेशल है, और ये मिलिट्री अप्लायंसेस। और अगला जो हमको याद करना है जैसे कॉमन हाउस होल्ड आर्टिकल्स हो गया है ना, इसको बनाने में, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा आ गया फिशिंग नेट और रॉप्स फॉर क्लाइंबिंग रॉक।